नमस्कार, मैं हूं अमन कुमार और आप देख रहे हैं Magadh Live. फिलहाल हम मौजूद हैं बिहार के गया जिला के मोहनपुर प्रखंड के तुलसीडीह गांव में, जहां के एक छात्र ने दरोगा परीक्षा में सफलता हासिल की है, अपने संघर्षों से परचम लहराया है। आइए आज उनके बारे में जानेंगे कि किस तरह से शिद्दत से उन्होंने परिश्रम किया है और कैसे अपने संघर्ष के समय उतार चढ़ाव को झेला और आज वो सफल हुए हैं। हम जानते हैं कि कितना चुनौतीपूर्ण रहता है एक छोटे से गांव से निकलकर सफलता हासिल करना। और फिलहाल अभी हम बात करेंगे उनसे पहले हम आते हैं इनके बड़े भैया से बात कर लेते हैं कि इन्हें कैसा महसूस हुआ था जब पहली बार इनकी दरोगा का रिजल्ट निकला था। तो आपको कैसा फील हुआ था जब पहली बार आपके भाई ने दरोगा का रिजल्ट निकाला था?
हमको तो जब रिजल्ट आने वाला था उससे पहले बोला कि भगवान करे इतना कष्ट किया है, भगवान करे ऊंचाई पर पहुँचे कि ताकि हम लोग का भी मान्यता बढ़े और हम लोग भी मने इतना खुशी है कि खुशी का मने और कोई वर्णन नहीं कर सकते हैं।
तो, तो देखिए, जब एक छोटा सा भाई जब अपने गांव का, गांव के अपने परिवार का जब नाम रोशन करता है तो उस खुशी का बयान करने के लिए तो फिर कोई शब्द ही नहीं बचता और वो खुशी चल के आंखों से निकल आती है। तो ऐसा हुआ था जब पहली बार रिजल्ट निकला था तो आंखों से झलक आई थी खुशी?
पहली बार रिजल्ट निकला था उससे दस दिन पहले हमसे मिले गया, मैं जा कर के बोले भैया हमको दौड़ है, जा रहे हैं। हम बोला जाओ, भगवान आपको एकदम सही सलामत पास करेगा, किसी चीज़ की चिंता मत कीजिए। और भगवान आज सुन लिया है, सब कुछ सही हो गया है। भगवान उसे लंबे उम्र दे और बढ़िया से काज करे, जो कि अपना देश का और ग्राम का और पंचायत का विकास करने में लगे, जहाँ भी रहे अच्छा तरीका से रहे।
लगातार जब परिणाम आते जा रहे थे, हर बार हर बार सफलता मिलती जा रही थी, तो खुशियाँ तो चरम सीमा पे पहुँचे जा रही होगी।
खुशी का मामले में तो कह ही नहीं सकते कि हृदय खोल के भी तो आदमी बता नहीं सकता कि कितना खुशी है।
जी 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 जी। तो जैसा आप देख रहे हैं कि आदमी शब्दों में बयान नहीं कर पाते कि कितनी बेहतरीन लेवल की वो खुशी होती है जब एक छोटे से परिवार से निकलकर आप सफलता हासिल करते हैं।
जो है से तो।
आइए हम सीधे उनसे बात करते हैं जिन्होंने ये कार्य को अंजाम दिया है। आपका नाम क्या हुआ?
मेरा नाम अनुज कुमार है।
जी अनुज जी, बताइए तो जिस समय आप रिजल्ट देखे थे अपने सरकारी रिजल्ट पे, तो कैसा महसूस हुआ था खुद आप?
मुझे बहुत खुशी हुई थी। पहला बार ये मेरा दूसरा अटेम्प्ट में क्लियर हुआ बिहार दरोगा। प्रथम बार में हम फिजिकल में छट गए थे, नंबर उसमें भी अच्छा था मेरा।
यानी कि पहली बार भी आपने रिटर्न निकाला था?
पर साल भी मेरा हुआ था, लेकिन हम फिजिकल में छट गए थे।
जी अनुज जी, आप ये बताइएगा, इससे पहले तो कई ऐसी अ, समय आई होंगी जिसमें आप अ, कई दफ़ा कहीं छठे होंगे, फिर आए होंगे, फिर छठे होंगे, तो उस समय का याद करके जब पहली बार सफल हुए तो कैसा महसूस हुआ था?
हाँ जी, बहुत मतलब हम बहुत बार मतलब एग्ज़ाम निकाले भी है, लेकिन फाइनली मतलब सेलेक्ट नहीं हो पाए थे उसमें।
तो इस बार मतलब पर साल भी हुआ था दरोगा तो उसमें भी फ़िज़िकल नहीं हो पाया था। इस बार मतलब हमको लग रहा था कि हो ही जाएगा तो बहुत खुशी हुआ था रिज़ल्ट निकला था तो।
कौन कौन सा एग्ज़ाम निकाला और इसके अलावा आप?
देखिए अभी मेरा एनटीपीसी में सभी लेवल में हो गया है तो हम स्टेशन मास्टर के साइको देने के लिए नहीं गए हम सोचे कि अब हो ही गया तो क्यों जाएँ इसलिए छोड़ दिया। अब चारों फ़ेज़ में होल है और बिल फ़िलहाल बीपीएससी की तैयारी कर रहे हैं अभी और ये दरोगा मेरा फाइनल हो गया।
दरोगा ही क्यों आपको अच्छा लगा जबकि एनटीपीसी निकला हुआ था?
मैं एनटीपीसी निकला हुआ था तो मेरा ये सपना रहा था कि मैं हम जब भी करेंगे ना तो ये दरोगा मुझे च्वाइस था पहले ही से।
मतलब टू स्टार के अंदर पर लगाना।
हाँ टू स्टार कंधा पर लगाना था पहले ही से।
इससे आगे कुछ सोचे कि टू स्टार के आगे जब तीन स्टार है?
हाँ जी हम आगे की तैयारी करते रहते हैं अभी बीपीएससी की फ़िलहाल तैयारी कर रहे हैं। आगे अगला महीना मेरा मंथ में एग्ज़ाम है सितंबर में तो उसका तैयारी कर रहे हैं अभी।
जी जी तो हमारे दर्शक जानना चाहेंगे कि किस तरह से आपने संघर्ष किया, आपका सफलता का मूल मंत्र क्या है?
जी हम हम अप, मेरा जीवन में बहुत कठिनाई रहा है जैसे कि जानते हैं कि गाँव से लोग जब जाते हैं पढ़ने के लिए तो वहाँ पर ही थोड़ा सा फाइनेंशियल कंडीशन भी मेरा घर के पहले अच्छा था लेकिन अब थोड़ा सा प्रॉब्लम हुआ था लेकिन हमने ट्यूशन पढ़ा के पढ़ा पढ़ा कर वहाँ पर ही अपना पढ़ाई के पूर्ण रखी और थोड़ा भाई पिताजी के भी सपोर्ट मिलता रहता था। बाकी बाद हम अपना खर्चा खुद निकालते थे और उसी बीच एग्ज़ाम भी देते थे और अपना पढ़ाई भी जारी करते थे।
तो जैसा हम लोग जानते हैं कि दरोगा के सिलेबस में साइंस सेक्टर ज़्यादा रहती है और फिर फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो ये सब, तो आर्टिकल से कितनी क्वेश्चंस आते हैं उसमें?
जी उसमें से आर्टिकल से तीन चार क्वेश्चन ही रहता है और फिजिक्स केमिस्ट्री जो बायोलॉजी है बायोलॉजी का बहुत उसमें मतलब ये रहता है कंटेंट डाला रहता है ठीक ना। बायोलॉजी का क्वेश्चन थोड़ा सा प्रॉब्लम करता है बाकी बात सारे सब्जेक्ट तैयारी अच्छी थी और नंबर भी मेरा अच्छा ही आया था इसके वजह से ऐसा हुआ।
आप हमारे दर्शकों को बताएँ कि आ, आ, कौन सी बुक्स अच्छी रहेगी जो उन्हें फॉलो करके वो भी सफल हो पाए।
देखिए हम मैं दरोगा के मेंस के लिए घटना चक्र और लूसेंट के फॉलो किया था। इतना सफिशिएंट बुक है इतना कोई पढ़ लेगा तो दरोगा आराम से क्लियर हो जाएगा।
करेंट अफेयर की कितनी भूमिका रहती है इस एग्ज़ाम?
करेंट अफेयर के मेंस में भूमिका नहीं रहती है लेकिन पीटी एग्जाम में करेंट अफेयर के बहुत भूमिका रहती है। उसमें करीब तीस तीस के लगभग करेंट अफेयर पूछता है। तो इस बार करेंट अफेयर की कम रखा गया था बारह तेरह क्वेश्चन ही करेंट अफेयर से था। सिलेबस में उल्टा पलटा मतलब किया गया था इस बार।
तो जब आप आपके जब आप निकलते थे एग्ज़ाम के लिए, जब हताश होते थे, हर दफ़े कभी कभी छटते थे, तो उस समय कभी हताश होके मन बैठा नहीं?
हाँ जी लगता था कि नहीं होगा तो क्या होगा। सब लोग कहते थे कि मतलब हो ही जाएगा मतलब घर के गार्जियन का पूरा विश्वास था। जैसे मम्मी मेरा हमेशा कहती थी कि नहीं पढ़ते रहो कोई दिक्कत नहीं इस बार नहीं हुआ तो अगला बार हो जाएगा। इस तरह से मतलब कहते रहते थे तो कोई उम्मीद अंदर से आता था कि नहीं सब परिवार सपोर्ट कर रहे हैं तो मुझे पढ़ना चाहिए। तो इसी विश्वास के साथ हम पढ़ते गए और रिजल्ट की चिंता नहीं किए। फिर आखिर में एक दिन रिजल्ट आ ही गया।
देखिए, कहा जाता है कि आपकी अहम किरदार आपकी तो होती ही है, लेकिन एक गार्जियन का सपोर्ट भी बहुत ही महत्वपूर्ण रखता है इस इस संघर्ष के दरमियान। इसमें एक हमारी अटल बिहारी वाजपेयी जी की कविता याद आ रही है कि क्या हार में क्या जीत में किंचित नहीं भयभीत में, कर्तव्य पथ पे जो भी मिले ये भी सही वो भी सही, वरदान नहीं मांगूँगा हो कुछ पर हार नहीं मानूँगा। वही चीज़ को चरितार्थ करके दिखाया है हमारे भाई ने। और आइए उनकी माँ से जाने की कैसा उन्हें महसूस हुआ था जब पूर्ण रूप से ये दरोगा बन गए थे आपके बेटा जी। कैसा लगा था माँ आपको?
हमको तो बहुत खुशनामा लगा कि दरोगा हमको बेटा बन जाएगा तो बहुत हमको ज़िंदगी भी बन जाएगा।
वर्दी में आप देखना चाहती हैं?
हाँ वर्दी में देखना चाहती है कि फ़सल से बढ़िया से वर्दी पहन लेंगे तो खुशनामा हमको परमात्मा हो जाना चाहिए।
कितनी बार भगवान से मन्नतें मांगी थी आप?
मन्यता तो हम जब से जन्म लिया है तब से भगवान से प्रार्थना करते रहता है कि हे भगवान इसको बढ़िया से ज़िंदगी आराम से खुशनामा होने चाहता है।
जी। तो कभी ऐसे हताश होके जब बैठे गए, अगर कोई एग्ज़ाम से नहीं निकले तो उस समय आपने इन्हें बढ़ावा दिया था?
हाँ बढ़ावा दिया था।
जी।
उसमें सबसे हम बढ़ावा किया था। बेटा तो हमको कहा कि नहीं हम पास होगा मम्मी हमको एकदम दिल दिमाग छूट रहेगा। बाकी हम कहा कि नहीं बेटा तुम पास हो जाएगा।
जी। जी आप कौन हुए इनके?
भाभी।
भाभी है।
अच्छा, तो आप जब ये संघर्ष कर रहे थे तो आप किस तरह से इनका सहायता कर रही थी?
बहुत खुशी हुआ है जब हुआ तो। हम लोग सोच रहे थे कि हो जाएगा तो अच्छा रहेगा।
जब हो जाएगा तो अच्छा रहेगा। तो आप दरोगा बन गए हैं तो कितने उपहार चाहिए आपको अपने देवर जी से?
बहुत खुश है।
कितने उपहार चाहिए? बहुत सारे गिफ्ट।
जब बहुत सा गिफ्ट लेंगे।
<laughs> आइए और हम और भाइयों से बात करते हैं। ये इन बात करते हैं कि इन्हें कैसा महसूस हुआ था जब इनके भाई ने पहली पहली बार, ऐसे नहीं बहुत बार इन्होंने परिणाम रिजल्ट निकाला है, तो कैसा लगा था जब पूर्ण रूप से सफल हुए आपके भाई? तो
हम पूर्ण रूप से सफल हुआ तो हम लोग को बहुत खुशी मिला, बहुत हँसी के बात मिला। अब बहुत जन आशा लगाया हुआ था एनी टाइम एक बार अथी भी हो गए थे ले, लेकिन फिर भी हम लोग साहस किए कि आगे बढ़ते रहो, चलते रहो। भगवान एक दिन न एक दिन देखेगा। पूर्ण रूप से आज भगवान हम लोग को देखा दिया है।
जब दरोगा जब वर्दी पहन के आएंगे तो कैसा लगेगा?
वर्दी वर्दी पहन के आएँगे तो बहुत खुशी लगेगा हमको।
बहुत खुशी। फोटो लेना चाहेंगे इनके साथ?
बहुत एकदम एकदम फ़ोटो एकदम लेना चाहेंगे।
जिस दिन वर्दी पहन के आएगा उस दिन सब रहेंगे साथ।
जिस दिन वर वर्दी पहन लेंगे ना उस दिन हमको और माहौल खुशी से पूरा भर जाएगा।
जब ट्रेनिंग का लास्ट दिन होता है वहाँ परिवार को बुलाया जाता है तो जाएंगे आप?
हाँ एकदम जाएँगे हम।
किनको किनको लेके जाना चाहते
मम्मी पापा सब परिवार जाएँगे, भाई सब जितना भाई है जितना परिवार है लोग वो सब जाएँगे।
हैं? जी, तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि इतनी खुशी होती है जब एक छोटे से गांव से आप निकल के परचम लहराते हैं और किस प्रकार से अपने माँ बाप के गौरव को बढ़ाते हैं। और एक माँ बाप के लिए सबसे महत्वपूर्ण और सबसे खुशी का दिन यही होता है कि जब आप अपने फाइनेंशियल रूप से आप पूर्ण रूप से अच्छे हो जाएं और अपने पाँव पे खड़े हो जाएं। आज यहाँ पे कुछ ग्रामीण हैं, उनसे बातचीत कर लिया जाता है।
जी चचा तो आपको कैसा लगा था जब ये रिज़ल्ट निकला था दरोगा का? क्योंकि आपका गांव का तो नाम रोशन हो गया पूरे ज़ोरों शोरों से।
नहीं हमारा तो खुश इतना है कि हमारे गांव में शिक्षा मित्र में भी दो लड़का हुए हैं।
जी।
एक बीएसएफ में हुए हैं, एक रेलवे में भी हैं और एक दरोगा का हो गया।
जी।
तो तो ये तीन चार ठो पद मेरे गांव में हो गया तो हमको लगता है कि साला बड़ा बाबू के साथ बात नहीं करते हम लोग, छोटा बाबू के साथ बात नहीं करते हैं। और जितना भी हम लोग अच्छा काम करके जाते हैं फिर भी नहीं करते हैं, जो गलत करता है वो भी नहीं करता है, उनके साथ में कोई बैठ नहीं पाते। तो हमारा लगता है कि अगर एक बार कम से कम दरोगा बन जाएंगे मेरा गांव में तो चचा समझ के कुछ समझ के एक बार साथ में घुरा लेंगे तो बहुत हमको खुश लगेगा कि हम मिट जाएगा।
तो अब बात करने की अब बात करने की स्टेशन मिट जाएगी दरोगा वरोगा से। अब किसी से भी बात कर सकते हैं खुल के ना।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
मतलब एक रिजल्ट कितनी सारी शक्तियों को प्रदान करता है। ये चचा बोल रहे हैं कि नहीं बात कर पाते थे किन्हीं से, आज दरोगा बनने के बाद या बहुत सारे ऐसे रिजल्ट निकले हैं उनसे हम अब सभी से बात कर पाते हैं। तो चचा आपने जैसा बताया कि रोड का समस्या उस उस बीच से ऐसे निकल के आदमी इतने सफल हो रहे हैं, तो इसमें तो खुशी और बनती होगी आप लोगों को।
तो मैंने हमारा ग्रामीण को लगता है कि हमारे गांव में भी कुछ है।
जी।
तो हमको लगता है जब इतिहास चेंज होते जाता है तो हम लोग भी कहीं बैठ सकते हैं, कहीं बात कर सकते हैं, किसके साथ डर नहीं लगता है। नहीं मैंने कहीं सकलुहाट नहीं, मैंने हम लोग का नहीं लगता है कि हम अनपढ़ आदमी हैं कि पढ़े हैं, हमको नहीं समझ में आता है आज का डेट में। तो हम लोग का बहुत मैंने बहुत ये है कि लड़का अगर जिस दिन जुबे नहीं करे मेरा तरफ से कुछ खुशनामा को खर्चा रहेगा लड़का अगर जिस दिन मेरा ग्रामीण का लड़का ये ज्वाइन कर जाएंगे।
तो देख सकते हैं आप कि कितनी खुशी होती है परिवार को नहीं बल्कि ग्रामीणों को भी कितनी खुशी होती है जब आप सफल होते हैं। लास्ट में हम यही बोलना चाहेंगे कि मंजिलें क्या है, रास्ते क्या है, अगर है कुछ संभव तो फासले क्या है। बहरहाल इस बुलेटिन में इतना ही। देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए देखते रहिए Magadh Live.